So, uh, today auto ionization of water, and, uh, with the auto ionization of water we are going to see about pH, uh, pOH, that means acid and base concept. तो यहाँ पर अगर आप देखोगे Auto Ionization of water का, जो हमने कल डिस्कस किया था auto ionization of water, let's it be, मैं फिर भी आपको एक बार फिर से बताता हूँ कि Auto Ionization of water को हम लोग किस वे में लेना चाहिए या कैसे हम उसको बात करेंगे, ठीक है। तो Auto Ionization water जिसको हम लोग बात करते हैं के डब्ल्यू की वैल्यू इन टर्म्स, तो उसे हम लोग कैसे लिखना है और के डब्ल्यू की वैल्यू कितनी होती है ये हमें देखना है। तो I am यहाँ से मैं स्टॉप करता हूँ मेरी स्क्रीन शेयरिंग। आप जो हमारा पेज है उस पर आपको, अ, लुक देखना है, ठीक है। नो, तो आपके, आपके सामने अभी still students are joining, okay. Now आपके सामने जो स्क्रीन है आप उसको, यही स्क्रीन है। अब हम लोग Auto Ionization of water के बारे में डिस्कस कर रहे थे और Auto Ionization of water में आपको जो हमें बात करना था या डिस्कस करना था वो था, आ, कल का जो टॉपिक आपके सामने था उसको हम लोग एक बार फिर से देखते हैं कि कैसे वो टॉपिक था। Okay, Auto Ionization of H2। यहाँ लिखते वक्त हमने क्या किया था कि H2O liquid में और प्लस H2O के साथ ही इसको हमने आयोनाइज करने की कोशिश की थी और हमने यहाँ लिखा था कि H3O plus plus OH minus, ये हमने कल का डिस्कशन था। If we try to make it in a, अगर मैं इसको बनाने की कोशिश करूँ इन टर्म्स ऑफ, uh, equilibrium में, तो हम लोग क्या कर रहे थे यहाँ पर K is equal to, यहाँ हमने लिखा था H3O plus OH minus और नीचे था हमारे पास H2O into H2 या H2O का स्क्वायर। तो can I say that H3O plus, ये Auto Ionization of water है इसके बारे में आज का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक मैं यहाँ पे आपको दिखाऊंगा कि क्या हम लोग इसको डिस्कस करेंगे। अब ये जो है ना, एज सच हम लोग यहाँ पर बात कर रहे हैं कि H2O जो है बहुत ही बड़े अमाउंट में, it is in excess. और जब कोई चीज एक्सेस में होती है, जैसे, अ, अ, एग्जाम्पल सौरभ, सॉरी आपका नाम लेता हूँ बट आपका नाम ज्यादा अच्छा लगता है, सौरभ के पास है दस हजार रुपए, टेन थाउजेंड रुपीज, और उस टेन थाउजेंड रुपीज में से डिसोसिएट होके दो या तीन रुपए निकले, तो does this, uh, play a significant role? Absolutely not. That ten thousand rupees में से आप टू रुपीज या थ्री रुपीज निकाल दो, that means आपके पास nine thousand nine hundred and ninety seven rupees फिर भी बचे हैं। सो ये सिग्निफिकेंट अमाउंट नहीं है। तो, अ, वो जो अमाउंट है टेन थाउजेंड या नाइन थाउजेंड के ऊपर की amount, that is always considered as constant, क्योंकि बहुत बड़ी अमाउंट है।
उसमें से बहुत छोटा अमाउंट यहाँ निकला है, तो इसीलिए ये अमाउंट इतनी ज्यादा होने से इसको हम लोग और एक कांस्टेंट, तो that means this is also a constant at that moment. तो कहना है से दैट इसको हम लोग इधर लेके आ सकते हैं, कहाँ पे, इसके साथ। तो हमारे पास के इंटू इसको के डैश बोल दो, नया कांस्टेंट, और के डैश बोलने के बाद में हमने क्या किया था यहाँ पर एच थ्री ओ प्लस और ओ एच माइनस बनाया, and this is nothing but K dash into K dash is equal to, हमने यहाँ पे लिखा था इसको के डब्ल्यू, और इसी को हमने बताया था कि अगर ये वैल्यूज हम लोग बात करेंगे ten to the power minus fourteen है, या अगर इसको स्प्लिट करना है आपको ये दोनों चीजों को, तो रादर देन डायरेक्ट आंसर लिखने के बजाय आप ये लिखो ten to the power minus seven into ten to the power minus seven is equal to ten to the power minus fourteen. अब है ना, यहाँ तक तो हम लोग पहुंच गए, ठीक है। Now come to the, uh, our, uh, exactly हमारा जो चल रहा है किताब का सेक्शन, उसके साथ चलते हैं। यहाँ तक के समझ में आ गया Auto Ionization of water. अब यहाँ एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन सीईटी या जेई वालों के लिए, हम लोग यहाँ पर मैं आपके सामने फिर से बुक वाली स्क्रीन प्रेजेंट करता हूँ। Now my entire screen is sharing to you, okay, is it visible to you? Okay, done. अब यहाँ पर एक चीज दिखी, देखो बेटा, इंटरनेट my friend आपको बोला कि इंटरनेट पे ढूंढो कि find the values of ionic product of K W of water at various temperature. तो, uh, डज, uh, it significantly vary होंगी क्या ये टेम्परेचर बढ़ने के बाद में, जो हम लोग अभी यहाँ पर लिख रहे हैं कि के डब्ल्यू की वैल्यू हमने निकाल के देखी, के डब्ल्यू यानी क्या ये आपने देखा यहाँ पर हमने K W is equal to K K into K dash ये वाला, अ, पॉइंट निकाला, और इसको हमने के डब्ल्यू की value one into, uh, ten to the power minus fourteen बोला, जिसमें कि, अ, एच प्लस की कीमत जो है वो ten to the power minus seven है, एंड अगर मैं बात करूं O H minus, that is again ten to the power minus seven. Uh, can anybody uh, able to tell me about, uh, this particular aspect? Find the values of ionic product of Kw at different temperature. क्या हो सकता है बेटा, कोई बोल सकता है? Anyone? Saurabh, are you able to see my, uh, am I audible to you? Okay. Can anybody tell me what happens if the temperature, that means 273 matlab 0 degree, if we move from 0 to higher, that means 323, that means almost 100 degree Celsius, what happens with the Kw value? Or what happens with the H plus and OH minus? What happens? pH It decreases. Okay, चलो मैं आपको एक सिंपल सा लॉजिक समझाता हूं यहाँ पर। मुझे ये बताओ कि पानी बना कैसे या वाटर कैसे बना? H प्लस और OH माइनस मिलके, है ना, H और OH माइनस बन के पानी बना, ऐसे समझ के चलते हैं हम लोग, H plus and OH minus. अगर मैं टेम्परेचर बढ़ा रहा हूं तो H प्लस और OH माइनस के बॉन्ड ब्रेक होने की पॉसिबिलिटीज ज्यादा है क्या? यस श्योर, क्योंकि जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ेगा वैसे वैसे वाटर के बीच के मॉलिक्यूल्स जो है या वाटर के मॉलिक्यूल्स के बीच के जो बॉन्ड है वो ब्रेक होने की टेंडेंसी बढ़ते जाएंगी। And as the tendency of water goes on increasing, है ना, जैसे जैसे आप यहां देखोगे 273 से लेके हम लोग आगे जब बढ़ेंगे तो डेफिनेटली हम लोग बोलेंगे कि यहां पर H प्लस और OH माइनस दोनों की टेंडेंसी हम लोग बोलेंगे कि बढ़ते बढ़ते जा रही है बनने की, क्योंकि वहां पर जो वाटर के बीच के मॉलिक्यूल्स है या बॉन्ड्स है, है ना, that molecules try to break down the bonds and there is a generation of H plus and OH minus more, है ना। तो इसके लिए ना एक यहाँ पर एक टेबल ही दिया है, let me show you the table. No, this exactly happens at that moment कि जैसे हम लोग यहाँ पर बात करें, let me elaborate this screen. Okay, this one, okay, so यहाँ आपके सामने एक टेबल दिखेगा आपको अभी। अब देखो ये टेम्परेचर दिया है यहाँ पर, दिख रहा है आपको, जीरो से लेके हंड्रेड तक के हम लोग टेम्परेचर बढ़ा रहे हैं। और Kw की वैल्यू हमको पूछा गया कि what happens with the Kw value, look it carefully. क्या पूछा गया है आपको कि Kw की वैल्यू के साथ क्या क्या हुआ है। ये क्वेश्चन अगर हम लोग यहाँ पर देख रहे हैं, दैट इज द स्क्रीन, ये हम लोग अभी देख रहे थे, ये क्वेश्चन था find out the values of ionic product of Kw of water at various temperature. हमको ये क्वेश्चन अगर आता है तो हम लोग बोलेंगे डेफिनेटली Kw की वैल्यू जो है वो बढ़ती जा रही है, और उसके लिए क्या करना पड़ेगा हमें, सिर्फ रीजन यही है उसके पीछे कि रीजन बिहाइंड दैट कि हम लोग as the temperature goes on increasing there is a chances of breakdown of the bonds between the water molecules increases and that's why the Kw value increases. आप देखो यहाँ पर Kw 0.114 से शुरू हो रही है तो 51.3 तक के आके शुरू हो रही है, ठीक है। Now the question is for JEE and what I am trying to say, M S T C E T. अब मुझे बताओ कि आपके हिसाब से अगर H plus बढ़, you know the concept of pH, how many of you know the concept of pH? Let's go with the pH concept और फिर हम इस क्वेश्चन पे शिफ्ट होते हैं। How many of you know the concept of pH? Anyone? नहीं पता? Do I start with the pH and pOH concept right now? ये अगला टॉपिक है हमारे इसमें, pH and pOH concept. State board के हिसाब से uh, तुरंत अगला वाला टॉपिक pH स्केल, ठीक है। तो pH स्केल ये अगला टॉपिक हम लोग शुरू करते हैं। क्वेश्चन सीईटी में ये रहेगा आपको कि pH scale was design by which scientist, हम लोगों को क्वेश्चन ये रहेगा। तो हम लोग पहले बात करेंगे कि सोरेनसन है ना, सोरेनसन नाम के साइंटिस्ट थे जिन्होंने डिजाइन की है pH स्केल। अब pH क्या है ये समझ लेते हैं। आपको सबको पता है ना pH क्या होता है, यानी at least in a broader term, in a broader term water का pH किसको मालूम है? एनीवन, एनीवन अमंग्स यू? बेटा क्लास इंटरेक्टिव होना चाहिए, तब जाके आपको भी मजा आएँगी। Alliance guys are doing very well, हाँ, वो उनके आंसर आ रहे हैं इधर से। अनन्या uh, uh, एक आधी बार बोली तो बोली, और क्या नाम है अपना इधर? बॉयज तो कोई नहीं बोल रहा। वैशाली, जैसे ही बॉयज कोई नहीं बोला, Khushal Patel left. Vaishali, am I audible to you? Okay, so what is the pH of water? You know what is the pH of say stomach? अरे बायोलॉजी के स्टूडेंट्स हो बेटा, आपको बायोलॉजी बहुत अच्छी आती है। Anyone? I think so Sanskar has joined the class ना। संस्कार, हाँ, you know the pH of say any body parts और स्टमक और anything else, gastric juice? Very good, very good. That is the stomach pH is between 1.5 to 3.5 depending on the food condition. Gastric juice का pH हम लोग अभी pH समझा देता हूँ यहाँ पे क्या है। pH is equal to negative logarithm of hydrogen ion concentration. Negative logarithm to the base 10 of hydrogen ion concentration. So pH is nothing but negative logarithm of the hydrogen ion concentration to the base 10. ये हमारा pH का फॉर्मूला हुआ। तो ऐसे ही अगर मैं बात करूं pOH क्या क्या होगा फिर सेम P pOH, pOH का फॉर्मूला होगा कि minus logarithm of the base to the base 10 of the hydroxyl ion concentration OH minus. अब ये pH और pOH है, आपको pH की डेफिनेशन पूछने के चांसेस बनते हैं। और define pH, pH is nothing but the negative logarithm of to the base 10 of the hydrogen ion concentration and pOH is nothing, nothing but, uh, negative logarithm to the base 10 of the hydroxyl ion concentration. तो ये हमारा यूजुअल फार्मूला बनता है। और अगर मैं यहाँ pH और pOH के बारे में अगर दोनों के टोटल करूँ या और कुछ करूँ तो इट इज 14, है ना। तो ये हो गया हमारा pH की डेफिनेशन और pOH की। Who design the pH scale? pH scale design by the Sorensen. On what basis he design the pH scale? तो ही design the pH scale on the basis of hydrogen ion concentration and hydroxyl ion concentration. अब pH scale कहाँ से शुरू होती है? Usually start from 1 and ends on 14. Usually it start on 1 and ends on 14. इधर अगर हम लोग जाएँगे तो बेसिसिटी बढ़ती है, बहुत बेसिक है, और इधर अगर हम लोग आते हैं तो एसिडिक है। You can say that 0 to भी बोला तो चलेगा, यानी 0.1, 0.2 ये भी एसिड की वैल्यूज होती है। तो you can say that more easier 0 से लेके शुरू करते हैं। तो इधर जब हम लोग आते हैं एसिड, यानी 0.1 नॉट ये होगा तो एसिड स्ट्रांग है, या 1 है तो एसिड स्ट्रांग है। अ, आपको आपके लेवल पे समझने के लिए 1 ही लिखो और आप कंफ्यूज होंगे, ठीक है। किताब में नहीं दिया है सर, कैसे करना। सो 1 से लेके 14 तक के हमारे पास pH स्केल है। What we are going to say, 1 is more, more acidic in nature and 14 is basic in nature, ठीक है। 1 is acidic in nature and 14 is basic in nature, ठीक है। On that basis we are going to design the pH scale और Sorensen design the pH scale, जो उन्होंने बोला 1 से 14। अब इसका मतलब है कि ये दोनों के बीच में एक पॉइंट आता है जो है 7, 7, exactly 7 is the neutral point. Neutral का मतलब है यहाँ पर कि ये न्यूट्रल यानी H two O is neutral, जो कि हार्मफुल नहीं है। इवन हमारे यहाँ पे मैं दो तीन चीजें लिख देता हूँ। ब्लड का pH 7.4 या किसी जो बुक में 7.2 दिया है, ये आपको जरूरी है, ठीक है। अ, सलाइवास pH यानी हमारे 6.8 है ना। इसके बाद में, अ, स्टमक के अंदर जो गैस्ट्रिक जूस है, these are for the CET, हाँ, not for JEE and all these things. तो स्टमक का pH और गैस्ट्रिक जूस का pH, it varies from 1.5 onwards to 3.5 depending on food condition, है ना। और जैसे जैसे हम लोग बॉडी में नीचे जाते हैं, नीचे that means colon, तो कोलोन का pH, कोलोन यानी इंटेस्टाइन और इंटेस्टाइन के बाद में colon, it is slightly more, it's some point 7.2 onwards to 7.8 तक भी जाता है, ठीक है। So this is all about pH of the body. तो देखो बॉडी के pH मोर और लेस न्यूट्रल के आसपास है, ठीक है। एसिड मतलब यहाँ पर अगर मैं बात करूँ HCl, है ना, वन नॉर्मल एच सी एल या point one normal H C L, तो इसका, इसका pH होगा वन, है ना, इतना स्ट्रांग pH होगा। या बेसिक के बारे में अगर मैं यहाँ पर लिखूं, बेसिक, बेसिक का मतलब हम लोग यहाँ पर लिखेंगे N A O H, strong acid है एन ए ओ एच, तो वो यहाँ आएगा, ठीक है, तो स्केल में। और अगर मैं यहाँ पर बात करूँ एसिड हो गया, एन ए ओ एच हो गया, और ये बीच में जो जगह है ना, जैसे यहाँ पर थोड़ा सा weak acid और थोड़ा weak acid ये है ना, यहाँ अगर मैं बात करूँ तो यूरिन का pH आता है, urine is having somehow six point seven pH रहेगा, है ना। और यहाँ जैसे बेस में जाते हैं तो ये बेस मतलब थोड़े weak base आएंगे, फिर यहाँ पे ammonia and all this thing, और जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे फोर्टीन की तरफ तो बेस हमारा स्ट्रांग होते जाएगा, that means, uh, strong base का वैल्यू फोर्टीन के करीब करीब रहेंगे। So this is all about pH scale. Now come to the, uh, this part. तो ये pH स्केल का हम लोगों ने देखा, pH is the concentration जो हम लोग लिख रहे हैं, it is defined by the Sorensen and defined pH of the solution is negative logarithm to the base ten of the hydrogen ion concentration. तो ये हमने, अ, pH की डेफिनेशन लिखी और ये फॉर्मूला हमने ऑलरेडी देखा, pH is equal to minus log to the base ten of hydrogen ion, pOH is equal to this one, है ना। अब इसी क्वेश्चन को मैं आगे बढ़ाते हुए, अगर मैं, आपने इसके पहले भी इक्वेशन बनाया है तो उस इक्वेशन को आगे लेते चलते हैं। लेट it be, इसको हम लोग फिर से हमारे स्क्रीन के ऊपर आते हैं, ठीक है। This is today second page, done. तो अब हम लोग यहाँ पे क्या बात कर रहे हैं कि, अ, pH plus pOH is equal to how much, है ना, तो is equal to fourteen. How it is fourteen, क्योंकि हमने क्या लिखा था कि, अ, यहाँ हमने देखो इसको हम लोग pH की वैल्यू रख दे, रख देते हैं यहाँ पे, minus log of to the hydrogen ion concentration plus pOH is equal to minus log to the base ten, इसको ब्रैकेट में डाल देते हैं, to the base ten of hydroxyl ion concentration is equal to fourteen. अब ये, ये जो है ये pH और pOH is equal to fourteen, क्योंकि ये कहाँ से आया था हमको, हम लोगों को ये मालूम था कि हमने ये इसके पहले लिखा था H three O plus into O H minus is equal to ten to the power minus fourteen. ये हमने इसके पहले आयनाइजेशन ऑफ वाटर लिखा था, वहां लिखा था, है ना। अब क्या किया मैंने, सिर्फ इसको माइनस लॉग लगा दिया, इसको भी माइनस लॉग लगा दिया। जब कोई चीज यहाँ मल्टीप्लिकेशन में होती है तो लॉगरिथमिक फंक्शन में वो प्लस में आ जाएंगी, और जब कोई चीज यहाँ पे डिवाइडेशन में होती है तो लॉगरिथमिक फंक्शन में वो माइनस में आ जाए, that means minus होगा उसमें से। हमने इसको सीधा लॉग से किया and ultimate we got this answer, ठीक है। तो ये बहुत सिंपल सा, अ, टर्म है हमारे पास। अब मेरा क्वेश्चन आपके सामने ये है, अब pH आपको समझ में आया, pOH आपको समझ में आया। मैंने आपको बताया था कि जैसे जैसे टेम्परेचर चेंज हो रहा था तो वी आर टॉकिंग अबाउट कि ये वैल्यू चेंज होने वाली थी, है ना। ये वैल्यू हमने बताई थी कि ये वैल्यू है के डब्ल्यू की, K W is equal to ten to the power minus fourteen था, यानी K into K dash is equal to ten to the power minus fourteen था, and this value is depend on the temperature, this value is depend on the temperature and we discuss about that कि जैसे जैसे टेम्परेचर चेंज होगा वैसे वैसे हमारी ये वैल्यू बदलने वाली है। इवन that हमने ये बोला कि ये वैल्यू इंक्रीज होंगी टेम्परेचर के साथ, ठीक है। अब मुझे क्वेश्चन है कि वाटर के साथ, वाटर के साथ स्पेशली, हाँ, वाटर के साथ pH इंक्रीज होगा या डिक्रीज होगा? क्वेश्चन मेरा समझ में आया? pH ऑफ वाटर इंक्रीज या decrease with temperature? Anyone able to answer this? Water के साथ pH इंक्रीज होगा या डिक्रीज होगा विथ टेम्परेचर, ये मुझे कोई बता पाएगा? किरण बता पाओगे बेटा, वाटर के साथ क्या होगा, pH इंक्रीज होगा या डिक्रीज होगा? pH, पहली चीज आपको ये ध्यान में रखना है कि pH किस पे डिपेंड कर रहा है। pH डिपेंड कर रहा है, हाँ बेटा डेफिनेटली, वेरी गुड। कैसे बोला आपने, मैं समझाता हूं यहां पर। देखो ये pH है, इसको हम लोग बोल रहे हैं कि minus log of hydrogen ion concentration, minus log to the base ten of hydrogen, minus मतलब अगर मैं इस चीज को बढ़ाता हूं तो ये चीज कम होगी क्योंकि माइनस सामने लगा है। देखो ध्यान से देखो, अगर हम लोग हाइड्रोजन आयन को बढ़ाएंगे तो ये चीज कम होगी, अगर ये चीज बढ़ेगी तो हाइड्रोजन आयन कॉन्सेंट्रेशन कम होगा क्योंकि यहाँ पर नेगेटिव साइन लगा है इसलिए, ठीक है, बहुत ही क्लियर वर्ड में, और वो भी नेगेटिव लॉग टेन को लगा हुआ है, तो ये क्लियर है। अब मेरा अगला सवाल यही है कि जैसे जैसे टेम्परेचर मैं बढ़ा रहा हूं, as I going to increase the temperature, तो हमने बोला था कि वहां पे बॉन्ड ब्रेक होंगे, और बॉन्ड किसके बीच के हो ब्रेक होने वाले, जैसे ये एच टू ओ है, ये जुड़ा हुआ है इस एच टू ओ के साथ, इस एच टू ओ के साथ, और ऐसे करते करते हमारे पास एक पानी का मॉलिक्यूल बना हुआ है, ये सब एक दूसरे के साथ जुड़े हुए। अगर टेम्परेचर बढ़ेगा तो इनकी टेंडेंसी हो जाएंगी ब्रेक होने की, और वहां पर इसका कॉन्सेंट्रेशन बढ़ेगा, H plus का कॉन्सेंट्रेशन बढ़ेगा। तो as temperature increases the pH, as temperature increases the hydrogen ion concentration increases and pH goes on decreasing, sorry decreasing, तो pH कम होना शुरू हो जाएगा, ठीक है। और pH अगर कम होना शुरू हो गया, इसका मतलब कंपाउंड क्या बनेगा, एसिडिक नेचर का, जिसका pH कम। अभी आपने Sorenson pH स्केल देखी ना, तो जो एक की तरफ जाएगा वो एसिडिक रहेगा और जो सात से ऊपर की तरफ जाएगा वो बेसिक रहेगा। तो pH कम हो रहा यानी टुवर्ड्स वन जा रहा है, मतलब कंपाउंड ज्यादा एसिडिक रहेगा, सही है। तो मेरा सवाल फिर से वापस, आपने जैसे संस्कार ने बताया कि जैसे जैसे सर टेम्परेचर बढ़ेगा वैसे वैसे हमारा pH जो है या हाइड्रोजन आयन कॉन्सेंट्रेशन बढ़ेगा और pH कम होगा। तो do I do I say the water become acidic in nature? अब ये सवाल है, ये एग्जैक्टली सवाल आपको सीईटी का सवाल है, है ना, कि as the temperature increases, as the temperature increases the pH goes on decreasing, hence the water becomes acidic. This statement is true और फॉल्स? ये स्टेटमेंट सही है या गलत है?
फॉल्स।
कैसे?
आपने अभी बताया ना वो न्यूट्रल रहता।
वेरी गुड बेटा, एब्सोल्युटली करेक्ट सौरभ। कैसा है मालूम है क्या? ये बिल्कुल सही है। ये जैसे जैसे हम लोग आगे जाएँगे तो सर pH तो डिक्रीज हो रहा है, नो डाउट। pH मैं बताता हूं कि 6.67 तक आ गया है ना, जो कि pH वाटर का रहता है 7, न्यूट्रल pH रहता है 7। बट सर आप उसको और सौरभ के आंसर को मैं और रिफाइन करता हूं, सर H प्लस बन रहे हैं तो उस टाइम पे OH माइनस भी तो बनेंगे ना, क्योंकि वाटर टूट रहा है, है ना। मॉलिक्यूल कौन सा टूट रहा है? वाटर का टूट रहा है। वाटर का मॉलिक्यूल टूटेगा तो H प्लस तो बनेगा, तो साथ में OH माइनस भी बनेगा ना, सही है ना। तो OH माइनस अगर बनेगा तो इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी मेंटेन करने के लिए pOH भी उस हिसाब से चेंज होगा। And this is the exactly how we deals with the, तो this is the question which I expect to be in your CET exam और एनी, एनी कॉम्पिटिटिव एग्जाम कि जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ रहा है वैसे वैसे Kw की वैल्यू इंक्रीज हो रही है, Kw की वैल्यू इंक्रीज हो रही है। नॉट ओनली दिस, जैसे जैसे pH बढ़ रहा है वैसे वैसे हम लोग, जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ रहा है वैसे वैसे Kw की वैल्यू इंक्रीज हो रही है। एट द सेम टाइम जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ रहा है वैसे वैसे हमने और बोला है कि उस टाइम पे H प्लस बढ़ेगा, H प्लस बढ़ेगा यानी pH कम होगा, ये तो श्योर है, ठीक है। So this is all about. अब मैं थोड़ा सा यहाँ पे एक हल्का सा छोटा छोटा कैलकुलेशन आपको समझा देता हूँ, एकदम सिंपल सा कैलकुलेशन समझाता हूँ। सिंपल कैलकुलेशन में कैसे कि लेट अस से 0.1 मोलार मेरे पास HCl है, uh, uh, है ना, you have that means calculate its pH, बस इतना ही क्वेश्चन है। 0.1 मोलार HCl है, calculate its pH, that means 0.1 molar का मतलब इसमें उन्होंने कॉन्सेंट्रेशन दिया है H प्लस का 0.1, ठीक है। H प्लस का कॉन्सेंट्रेशन आपके सामने है 0.1। You have to be put the values in the formula, that means pH is equal to minus log to the base 10 of 0.1 hydrogen ion concentration, that's it. अब 0.1 को अगर हमको लिखना है तो 1/10 लिख सकते हैं हम लोग इसको, है ना, minus log to the base 10 of 0.1 One by ten, that's it, है ना। वन बाय टेन को जीरो पॉइंट वन को हम लोग आराम से ले सकते हैं ना। अब ये जब मैंने पहले ही बताया था लॉगरिथमिक फंक्शन के लिए आपको कैसा होता है कि जब कोई चीज डिवाइडेशन में है तो आप उसको क्या करोगे, माइनस में करोगे, यानी इसको क्या करोगे, माइनस लॉग ऑफ वन, यहाँ माइनस माइनस माइनस, ये टर्म माइनस है सामने तो यहाँ माइनस आ जाएगा, और ब्रैकेट में फिर से हम लोग लिखेंगे minus log of ten to the base ten. अब क्या हो गया, ये माइनस, ये तो वन की कीमत जीरो हो गई, यहाँ से पिक्चर में चले गया, माइनस माइनस प्लस होगा, plus log of ten and plus log of ten is equal to one. तो क्या हुआ, zero point one molar H C L की कीमत बनी वन। इस वे में हम लोग अभी कैलकुलेशन सॉल्व करेंगे आपके सामने। यहाँ और एक बार मैं रिकॉल करता हूँ, आपको बता देता हूँ सिंपल वे में what you have to do. आपको सिर्फ कॉन्सेंट्रेशन देखना है कितना दिया है आपके सामने, वो कॉन्सेंट्रेशन आपके स्क्रीन पे रहेगा। उसके बाद में आपको क्या करना है कि आ, बात करना है कि minus log ten, that means उसको फॉर्मूला में बिठाना है, जो भी बेस्ट पॉसिबल आसानी से बन सके उसको सिंप्लीफाई करो and then go with the pH और लॉग टेबल, ठीक है। तो ये हमें आसान मिल जाएगा answer. Let start with one example. हाँ, ये एग्जाम्पल पूछे जाते हैं आपको एग्जाम में, कोई भी एग्जाम हो फिर, ठीक है। अब यहाँ पर एक एग्जाम्पल दिया है आपके सामने, problem number three point five, calculate the pH and pOH of zero point zero one molar HCl, है ना, zero point zero one molar HCl। Let us say अभी हमने इसको सॉल्व किया बेटा, अभी के अभी सॉल्व किया, बस आपको वैसे ही सॉल्व करना है, ठीक है। लेट्स, अब मैं उसको और एक बार सॉल्व करके दिखाता हूँ आपको। आपको आज के लिए कौन कौन से फॉर्मूले आपको ध्यान में रखना है वो मैं समझा देता हूँ। पहला फॉर्मूला हमने बात किया, यही लिख देते हैं हम लोग, pH is equal to minus log to the base ten of hydrogen ion concentration. दूसरा फॉर्मूला है आपके पास pOH का, pOH is equal to minus log to the base ten of the hydroxyl ion concentration. तीसरा फॉर्मूला आपके पास ध्यान में रखने जैसा है आज, pH is equal to, pH is equal to, sorry, pH plus pOH is equal to fourteen, ठीक है। चौथा फॉर्मूला आपको हमने इसके पहले जो देखे वो हम लोग बात करते हैं कि alpha is equal to square root of K A by C. पांचवा फॉर्मूला हम लोग ध्यान में रखते हैं कि alpha is equal to square root of K A into V, ठीक है। छठा फॉर्मूला आपको ध्यान में रखना है, परसेंटेज के हिसाब से हमने किया था, percent alpha is equal to alpha into hundred, यानी हमने निकाला था परसेंट अल्फा, इसका हमने ऑलरेडी देखा हुआ है ये क्या है, ठीक है। ये हो गया। और कोई फॉर्मूला याद होगा तो हम लोग देख लेते हैं यहाँ पर।
या अगर मुझे अल्फा चाहिए तो यहाँ हम लोग percent alpha divided by hundred कर देते हैं, जहाँ कहीं परसेंट में अल्फा दिया होगा तो ये तो ये कुछ फॉर्मूले हमने देखे हैं। और कभी कई जगह पे हमें कॉन्सेंट्रेशन दिया है तो अल्फा इंटू सी भी हमने वर्ड यूज किया है, ठीक है, कॉन्सेंट्रेशन के लिए। So this is these are the formule which we need to be go through it, ठीक है। सो यहाँ तक तो हम लोग पहुंच गए बहुत आसानी से। अब अब क्वेश्चन क्या पूछा गया है आपको, क्वेश्चन पूछा गया है कि zero point zero one molar acid है, ठीक है। लेट मी आपको फिर से एक बार क्वेश्चन दिखा देता हूं क्या पूछा गया है। Calculate the pH and pOH of 0.01 molar HCl. Uh, you very careful about that, HCl is a very strong acid, है ना। तो ये वाला क्वेश्चन पूछा गया है 0.01 molar HCl, HCl is strong acid. तो अब हमको इसका डिसोसिएशन लिखना नहीं, आपको सॉल्व क्या करना है ये ध्यान में रखो, यानी आपको ये कॉन्सेंट्रेशन दिया है। तो कैन आई से दैट कि आपको हाइड्रोजन आयन कॉन्सेंट्रेशन निकल सकते हैं 0.01 is equal to, can I say that अगर मैं इसको कन्वर्ट करूं तो ten to the power minus two कर दूं क्या इसको, वन डिवाइडेड बाय हंड्रेड है ये। या अगर जिनको नहीं समझ में आया वो और आगे देख सकते हैं। 0.01 को कन्वर्ट करते वक्त 1 में कन्वर्ट किया मैंने सिर्फ ten to the power minus one, और, और भी आगे बढ़ाया 1 into ten to the power minus two. ये समझ में आ जाना चाहिए आपको, ये बेसिक कैलकुलेशन के रूल है, ठीक है। तो हमने यहाँ पे कन्वर्ट किया उसको, दैट मीन्स अल्टीमेटली ये कंपाउंड ये है, ठीक है। अब ये वैल्यू हम लोग डाल सकते हैं यहाँ पे फॉर्मूला में हाइड्रोजन आयन कॉन्सेंट्रेशन के, क्या है, pH is equal to minus log to the base 10 of hydrogen ion concentration minus log to the base 10 of 10 to the power minus 2। अब ये इतना सिंपल हो गया ना, अगर आप इस वे में ले लो ना इसको, ये लॉगरिथमिक फंक्शन में अगर किसी का पावर है ना, आप इसको सामने ला सकते हो यहाँ पर, ठीक है। तो क्या होगा, ये सामने क्या आने वाला है, माइनस टू कहाँ आ जाएगा, यहाँ से उतर के यहाँ आ जाएगा एकदम सामने। तो क्या होगा, माइनस टू, और ऑलरेडी यहाँ पे माइनस है, ये माइनस साइन, तो इसके सामने let it be minus minus two log to the base ten of ten. अब टेन की वैल्यू, लॉग टेन की कीमत अगर हम लोग देखते हैं तो लॉग टेन की कीमत, लॉग टेन की कीमत है वन, लॉग टेन की कीमत है one. Just allow me one minute, मेरे पास लॉग टेबल भी मैंने लिया था, लेट इट बी, मैं आपको बता देता हूँ।
ओके, अब देखो यहाँ पे लॉग, ये थोड़ा आपको विजिबिलिटी में प्रॉब्लम जा सकता है, आई थिंक सो, थोड़ा नहीं बहुत जा सकता है। इज इट विजिबल? नहीं, क्लस्टर्ड है, ब्लर्ड है, है ना? एनीवन? बट आप at least you can see ten और उसके सामने जीरो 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 है आपके सामने, क्लियर है? आई थिंक सो थोड़ा आपको विजिबिलिटी में प्रॉब्लम जा रहा है, हम लोग इसको छोड़ देते हैं। मैं आपको बता देता हूँ क्या करना है। यहाँ पर सीधा सीधा आ, आ, किसी भी चीज़ का हम लॉगरिथमिक आपको होपफुली आपको लॉग टेबल निकालते आता है। थोड़ा क्लैरिफाई कर देता हूँ उसको, मैं मैंने उसको जूम किया था तो क्लैरिटी चले गई है। लेट it be, मैं यहाँ पहले शिफ्ट होता हूँ। हाँ, done. So what I am trying to say कि किसी भी आ, आ, जिनको लॉग टेबल में देखते नहीं आता उनको मैं समझा देता हूँ एकदम सिंपल वे में, ठीक है। अगर कोई चीज है आपके पास जिसको हम लोग बोलते हैं कि टेन, तो टेन का लॉग निकालना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, ये वन लिख दो, ये दो डिजिट है ना आपके पास, दो, तो इसीलिए वन पॉइंट, अब टेन का लॉग टेबल में जीरो की, की चीज देख लो और उसकी लिख दो, तो उसके आगे जीरो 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 है, ठीक है। आपको पूछा गया हंड्रेड का बताओ, आपको पूछा गया हंड्रेड का बताओ, हंड्रेड का मतलब कितने डिजिट है आपके पास, तो तीन, तीन डिजिट है, इसका मतलब आप यहाँ लिखोगे टू, उसके आगे लिख दोगे जीरो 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 जीरो, ठीक है, क्योंकि टेन की जीरो में जीरो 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 है। आपको पूछा गया है थाउजेंड, थाउजेंड यानी कितने डिजिट है आपके सामने, तो आपके सामने तीन, अभी आपके सामने one two three four digit है, फोर डिजिट में से एक माइनस कर दो यानी थ्री हो गए, three point zero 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 zero, that's it. तो ये लॉग देखने का तरीका है, है ना। अगर हमारे पास टेन थाउजेंड भी आ जाता है, one two three four five, five मतलब फाइव में से एक माइनस करो यानी four, four point zero zero zero, ये हमारा लॉग देखने का तरीका है। तो आ, मैं एक स्पेशल लेक्चर लूंगा आपका लॉग टेबल के ऊपर अगर लगा हमें तो, तो this is exactly how we can see. तो अब यहाँ लॉग टेन की कीमत क्या होगी, तो ये हमने यहाँ निकाल के देखी है, है ना, ten is equal to one point zero zero, तो minus two into minus two कितने हो गए, यानी ये हो गए टू, माइनस माइनस कैंसिल हो गया प्लस, और मल्टीप्लाइड बाय वन, इसका मतलब आंसर मिला आपको two, that's it. Simple way में हमको आंसर मिल गया टू। अब ये किसका आंसर है, pH, और आपको पूछा गया है pOH भी बताओ, तो pOH कितना है, pOH मतलब फोर्टीन माइनस टू, तो हो गया ट्वेल्व, दैट्स इट। तो आपको pH और pOH दोनों भी मिल गए यहाँ पर। तो यहाँ आपका क्वेश्चन था, हम लोग वापस आते हैं हमारे प्रॉब्लम के ऊपर। ये हमारा प्रॉब्लम था। प्रॉब्लम क्या बता रहा है, calculate the pH and pOH of 0.01 molar HCl solution. तो देखो HCl का उन्होंने, अ, पहले ये बताया कि कैसे डिसोसिएट होगा, स्ट्रॉन्ग एसिड है तो सिंगल एरो ही बताया आगे जाने वाला। फिर उन्होंने इसको कॉन्सेंट्रेशन को कन्वर्ट किया 1 into ten to the power minus two, हमने भी वही किया, pH की जगह कीमत डाल दी और माइनस टू को यहाँ उन्होंने सीधा सॉल्व करके बताया। मैंने आपको क्लियर समझाया कि ये लॉगरिथमिक फंक्शन में माइनस टू कहाँ आएगा तो सामने आएगा, है ना। किसी भी टेन टू दी पावर जो भी रेस, अ, टेन टू दी पावर रहेगा वो बिल्कुल सामने आ जाएगा। तो माइनस टू पूरा के पूरा उठा के सामने ले लिया हमने, तो माइनस टू इंटू माइनस का साइन यानी प्लस हो गया, और लॉग टेन की कीमत हमें मालूम है वन है, and ultimate answer become two. तो ये बन गया आपका आंसर और ये आपका आंसर हो गया। अब आपके सामने क्वेश्चन है अगला वाला, होपफुली आपको आंसर ना दिखे, ठीक है, ये वाला हम लोग इसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं अभी, ठीक है। क्वेश्चन क्या दिया है बेटा, uh, pH of the solution is 3.12, calculate the concentration of H3O plus ion. Uh, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन बार-बार पूछे जाते हैं। Uh, सीईटी में तो जो सीईटी के लिए तैयारी कर लेना उनके लिए तो बहुत कॉमन है। Uh, those who are preparing for 12th, I don't think so कि ये कोई प्रॉब्लम आपको पूछा जाएगा। चलो पूछा गया तो भी हमको आना चाहिए। This is, uh, क्योंकि yesterday talk is only for the 12th students, now today's talk is majorly calculation part and calculation parts are required for JEE, NEET and, uh, CET point of view. तो अब यहाँ पर और बहुत सारे क्वेश्चन कैलकुलेशन पर रहते हैं और जो बच्चे बहुत गुड है कैलकुलेशन में, really it is helpful for them कि फटाफट आंसर मिलते हैं हमको, ठीक है। So, uh, uh, let allow me again for 5 और, uh, 6 मिनट्स। Uh, किसी का क्लास नहीं है ना प्रशंसा, आपका क्लास है बेटा बायो का, प्रशंसा या Pooja? Am I audible? No response. Am I audible to you? Anyone? Am I audible? Okay. Prashansa class है बेटा आपका? क्लास है बायो का? कितने बजे? वही साढ़े सवा सात, सात बीस को ना? ओके हाँ ठीक, मैं उसके पहले ही खत्म करता हूँ बेटा, ठीक है। तो यहाँ हम लोग क्या बात कर रहे हैं कि pH दिया है आपको कंपाउंड का, pH is equal to 3.12 दिया है आपको। लेट इट बी, हम लोग शिफ्ट होते हैं हमारे, स्लाइड के ऊपर, स्क्रीन के ऊपर। What they given, pH is equal to 3.12 दिया है, pH 3.12 दिया है। आपको पूछा गया है कि कैलकुलेशन करके बताओ कि उसमें हाइड्रोजन आयन कॉन्सेंट्रेशन कितना होगा। बहुत सिंपल है, क्या यूज करना है आपको, formula pH is equal to minus log to the base 10 of hydrogen ion concentration. Can I say that log to the base 10 of hydrogen ion concentration Is equal to log to the base ten of hydrogen ion concentration is equal to, ये माइनस साइन भी इधर लेके log of P, sorry minus pH, minus pH लिख दिया। अब इसको और सिंपल वे में समझाता हूँ कि क्या करना है। ये दो ध्यान देना बेटा, ये कैलकुलेशन है, ये आपको किताब में बिल्कुल समझ में नहीं आएँगी। हमने लॉग टेन ये ले लिया, अब क्या करना है आपको सिंपल वे में यहाँ लिखना है माइनस थ्री पॉइंट वन टू, क्योंकि ये माइनस पी एच है, पी एच कितना है तो थ्री पॉइंट वन टू है, माइनस पी एच मतलब थ्री पॉइंट वन टू हो गया। अब क्या हो गई गड़बड़ यहाँ पर कि ये वन टू आ गया, इसको एंटी लॉग जब निकालना है थोड़ा सा मुश्किल होता है, इसको एक ट्रिक है, वो ट्रिक क्या है ये बताता हूँ। माइनस थ्री माइनस वन, आप उसमें प्लस वन करो और माइनस वन करो इस चीज में, है ना। तो क्या किया, minus three minus one plus one, कुछ भी नहीं कर रहे हम लोग, हमने माइनस थ्री में माइनस वन किया प्लस वन किया, और ये कितने हैं वापस वन टू, तो इसमें से minus zero point one two कर दो। अब ये समझ में नहीं आया तो मैं और डिटेल यहाँ पे बताता हूँ क्या किया है मैंने। थ्री पॉइंट वन टू जो माइनस थ्री पॉइंट वन टू है, इसको पहले मैंने बाइफर्केट किया। किस में बाइफर्केट किया, दो चीजों में, minus three point one, minus three point zero zero and minus zero point one two, ये दो चीजों में बाइफर्केट किया। ये माइनस थ्री के अंदर मैंने माइनस वन मिला दिया और ये, ये जो कीमत है इसमें मैंने प्लस वन मिला दिया, ठीक है। अल्टीमेटली ये क्या बना, माइनस थ्री माइनस वन, ये बना माइनस फोर, और ये प्लस वन और जीरो पॉइंट वन टू क्या बना, तो ये बना plus zero point eight eight, plus zero point eight eight, ठीक है। अब इतना सिंपल सा काम हो गया, यहां पर आ जाओ वापस, कुछ नहीं करना है हमें, हमें सिर्फ लिखना है माइनस फोर पॉइंट, पॉइंट में एट एट लिख दो आप, ये आंसर नहीं है, ये आंसर बिल्कुल नहीं है, ये पॉइंट फोर एट एट लिख दो। अब क्या हो गया इसका, ये है log to the base ten of hydrogen ion concentration. अब इसका एंटी लॉग निकालते वक्त आसानी से क्या हो गया कि हमें इतना समझ में आ गया कि एंटी लॉग वाला टेबल देखना है। अब आपको, आप लॉग टेबल देखना और उसके अंदर एंटी लॉग वाला टेबल देखना, उसमें एटी एट का देखना, किसका, एटी एट का। लॉग टेबल शुरू होता है हमारा, एंटी लॉग का टेबल शुरू होता है जब हम लोग बात करते हैं एंटी लॉग का टेबल देखते हैं तो it start from, uh, zero zero, uh, that means point zero zero से लेके पॉइंट नाइन नाइन। एंटी लॉग का टेबल कहाँ से कहाँ तक शुरू होता है, uh, मैं कल डाउनलोड करके रख दूंगा table, zero that means point zero zero से लेके टू जीरो पॉइंट नाइन नाइन तक के एंटी लॉग का टेबल है हमारे पास। तो हमें किस में देखना है, जीरो पॉइंट एट एट में देखना है, तो एट एट का देखना है जीरो में, ठीक है। और ये क्या है माइनस फोर, इसको कुछ नहीं, इसको क्या करना है एटी एट का जो देखना है वो आंसर निकालना है, एंड that एटी एट का जीरो में अभी मैं लॉग टेबल देख रहा हूँ and that is showing me, uh, सेवन फाइव एट सिक्स। तो what is the answer? Seven point five eight six ten to the power minus four. Minus four कहाँ से लिया मैंने, समझ के चलो, माइनस फोर जो ये है ना सामने लिखा हुआ माइनस फोर, ये हमने ten to the power minus four में लगा दिया। That's it, let it be. मैं आपको फिर से एक बार इस पे चलते हैं हम लोग, अ, बुक पे, बुक पे भी दिखा देता हूँ और फिर खत्म करते हैं। आप देखो यहाँ पर pH, pH लिखा दिया, log to the hydrogen ion concentration minus pH किया, हमने भी यही किया था माइनस थ्री पॉइंट वन टू। अब इन्होंने क्या किया, माइनस थ्री में प्लस वन और माइनस वन मिला दिया, minus three minus one minus four और वन में से माइनस जीरो पॉइंट वन टू कर दिया, तो this becomes, uh, minus four plus zero point eight eight. तो मैंने क्या किया, फोर पॉइंट एट एट कर दिया इसको। अब एंटी लॉग ऑफ फोर पॉइंट एट एट जब हम लोग निकाल रहे हैं तो हमने क्या बोला कि एटी एट का एंटी लॉग देखना है आपको जीरो में और वो कीमत लिखना है यहाँ पर और उसको पॉइंट लगाना seven point five eight six into ten to the power minus four. And this is the most important calculation for as per the your, uh, what I am trying to say. जो हम लोग बात कर रहे हैं ये इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि हम लोग, uh, जेई या नीट में जब प्रिपेयर करते हैं तो उसमें हमें ये बहुत जरूरी होती है कैलकुलेशन, ठीक है। सो, uh, होपफुली आपको समझ में आया ये आज का टुडे, uh, जो हमने डिस्कशन किया। All of you are getting okay. Uh, कोई स्टूडेंट्स, uh, uh, जो जिनका क्लास है बेटा next, they can leave the class, वो जा सकते हैं। ओके, बाकियों को समझ में आ गया बेटा? ओके, एनीथिंग एल्स, कोई प्रॉब्लम हो तो मुझे पूछो, अभी हम लोग डिस्कस कर सकते हैं।